Hello friends, Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं laminar air flow. Laminar air flow के बारे में फ्रेंड्स आपने सुना होगा, microbiology लैब के अंदर बेसिकली ये जो इंस्ट्रूमेंट है वो हम यूज करते हैं। laminar air flow जो है बेसिकली ये एसेप्टिक कंडीशन प्रोवाइड करता है। ठीक है friends, so laminar air flow आज डिस्कस करेंगे हम। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो को सब्सक्राइब करना है आपको, ठीक है, क्योंकि न्यू वीडियो के अपडेशन आपको सब्सक्राइब करने के बाद ही मिलती है। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम laminar air flow. So that is a chamber where aseptic condition are created with help of UV light. UV light that means ultraviolet light, okay, and HEPA filter. What is the mean of HEPA filter? HEPA filter is high efficiency particulate air filter. यानी इसकी जो एफिशिएंसी होती है काफी ज्यादा होती है एयर को फिल्टर करने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, हमें एयर फिल्टरेशन की जरूरत क्यों पड़ती है? सो बेसिकली आपने देखा होगा कि जब आप कल्चर वगैरह लगाते हैं या फिर कोई आपने, अ, अगार वगैरह पे किसी बैक्टीरिया ग्रोथ के लिए कोई कल्चर लगाया तो आपको एसेप्टिक कंडीशन की जरूरत पड़ती है फ्रेंड्स। ठीक है, क्योंकि जब आप अनवांटेड अगर ऑर्गेनिजम्स उस पर ग्रो हो गए तो क्या करेंगे आप, उसमें कंटामिनेशन होने के चांसेस हो जाएंगे, जो आप देखना चाहेंगे वो आप नहीं देख पाएंगे। सो यूवी लाइट और जो हेपा फिल्टर होते हैं, दो तरह की लाइट होती है हमारी laminar air flow के अंदर, जो क्या करती है एसेप्टिक कंडीशन प्रोवाइड होने में हमारी हेल्प करती है, ताकि हम अनवांटेड जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उससे वो एरिया फ्री हो जाए और जो हम कर रहे हैं वो बिल्कुल ही सही तरीके से हो। ठीक है, अगर हम कल्चर लगा रहे हैं तो कल्चर पे कोई और बैक्टीरिया ग्रो ना हो, जो हम ग्रो करवाना चाहते हैं वही ग्रो हो। ठीक है friends, so while using the chamber we first close it completely and then switch on the UV light for 20 minute. So क्या करते हैं हम, जब हमारा laminar air flow है उसको हम क्या करते हैं, उसके सारे चैम्बर्स को हम बंद कर देते हैं, यानी उसके जो भी ग्लासेस होते हैं वो हम बंद कर देते हैं और क्या करते हैं, और यूवी लाइट जो होती है हमारी अल्ट्रावायलेट लाइट जो होती है उसको हम 20 मिनट के लिए ऑन कर देते हैं। ठीक है, it helps in creation of aseptic environment in the chamber. UV light can kill all the microorganisms present in the chamber within 20 minutes. So क्या होता है, ये जो हम यूवी लाइट ऑन करते हैं ये हमें हेल्प करता है, एसेप्टिक एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराता है यूवी लाइट के जरिए। सो अल्ट्रावायलेट लाइट क्या होती है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उस टाइम पर अनएसेप्टिक कंडीशन में प्रेजेंट होते हैं उसको क्या करता है, एसेप्टिक कंडीशन प्रोवाइड करता है और सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल कर देता है उन 20 मिनट्स में। ठीक है, then we open the window of the chamber, switch on the normal tube light and the blower. So हमारा जो नॉर्मल हेपा फिल्टर लाइट है उसके बाद क्या करें, आफ्टर 20 मिनट हम उसे ऑन कर देते हैं। ठीक है, विंडो को ओपन करेंगे, चैम्बर को स्विच ऑन करेंगे और क्या करेंगे हम, नॉर्मल जो लाइट होगी हमारी उसको हम ऑन कर देंगे। So blower pushes a streams Of sterilized air through the HEPA filter, that means the chamber free of microorganisms and we can work and perform our experiments. So क्या होगा, जो ब्लोअर पुशेस है उसको पुश कर देंगे और क्या करेंगे, स्टरलाइज हो गया हमारा जो एरिया था वो पूरी तरह से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फ्री हो गया है। एंड जो हेपा फिल्टर में high efficiency particulate air filter जो है वो क्या करेगा, चैम्बर को मेंटेन करेगा और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को सबको किल, जो यूवी लाइट है उसने सबको किल कर दिया है। एंड अब हम क्या कर सकते हैं, अपने एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म कर सकते हैं हमारा laminar air flow के अंदर, ठीक है। So without the danger of microorganism present in normal air. So क्या है, हमारा जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो फ्री एनवायरनमेंट है वहां पर अब है प्रेजेंट है। सो वहां पर आप कोई भी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर सकते हैं। सो बेसिकली फ्रेंड्स यहाँ पर टू टाइप्स के laminar air flow आपको देखने को मिलेंगे, एक vertical laminar air flow and horizontal laminar air flow. So vertical laminar air flow क्या है, in vertical laminar air flow the HEPA filter is located at the top of the chamber. ये क्या होता है, जो वर्टिकल में होंगे laminar air flow वो क्या होंगे, जो उनका हेपा फिल्टर लगा होगा कहाँ पे फिट होगा, टॉप पे, ठीक है। And roof of the chamber air push downward and air is pushed from up to bottom, ठीक है फ्रेंड्स। सो एयर क्या होगा, अप टू बॉटम पुश होगा। सो ये क्या था हमारा vertical laminar air flow था। अब हम पढ़ते हैं फ्रेंड्स, लास्ट हमारा है horizontal laminar air flow. So friends, horizontal laminar air flow, the blower is located, HEPA filter is located in the back of side of the chamber. So chamber के साइड के जो बैक में जो स्पेस होता है वहां पर हमारा horizontal laminar air flow place होता है। So and air is pushed horizontal from the back to front. अब हॉरिजॉन्टल में जो, जो उसका एयर होगा वो क्या होगा, बैक टू फ्रंट में उसका पुश होगा जो एयर होगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स ये था हमारा laminar air flow के टू टाइप्स थे। सो फ्रेंड्स अब इसके डायग्राम के बारे में हम कुछ डिस्कस करेंगे कि किस तरह का होता है laminar air flow और किस तरह वर्क करता है। So friends laminar air flow आप देख सकते हैं। Laminar air flow में जो आप ग्लासेस के बेसिकली जो इसके चैम्बर है वो ग्लासेस के हैं। जब हमें इसमें यूवी लाइट डालनी होती है, यूवी लाइट जब डालनी होती है तो क्या होता है, इसमें यूवी लाइट ऑन करने से पहले हमें सारे चैम्बर को बंद करना होता है, ठीक है। चैम्बर्स को बंद करने के बाद हम यूवी लाइट ऑन करते हैं 20 मिनट के लिए। सो फ्रेंड्स ये इसका डायग्राम है, आप अच्छे से देख लीजिए, आपने यूज किया होगा microbiology लैब के अंदर। तो ये है हमारा laminar air flow. So horizontal vertical मैं आपको बता चुकी फ्रेंड्स, horizontal और वर्टिकल में क्या उसके प्रोसेस होते हैं। जो हमारा बेसिकली क्या है, जो वर्टिकल है ये बिल्कुल ही टॉप पे उसका लोकेटेड होता है, उसका फिल्टर जो होता है, एंड जो हमारा हॉरिजॉन्टल है वो उसके बैक साइड में फिटेड होता है, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये था हमारा laminar air flow. अगर वीडियो फ्रेंड्स आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करना है आपको, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि न्यू वीडियो की अपडेशन आपको सब्सक्राइब करने के बाद ही मिलेगी। अगर laminar air flow के आपके और भी क्वेश्चंस हैं तो आप comment box में पूछ सकते हैं फ्रेंड्स, उसके आंसर आपको मिल जाएंगे, या फिर आप हमारे Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी आप अपने क्वेश्चंस डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.